दोस्तों, व्यक्ति अपने गुणों और कर्मों से ही पहचान बनाता है। भगवान राम भी अपने स्वभाव, गुणों और कर्मों के कारण मर्यादा पुरुषोत्तम कहलाए। भगवान राम श्री हरि विष्णु के अवतार माने जाते हैं। धार्मिक ग्रंथों में उन्हें आदर्श पुरुष और मर्यादा पुरुषोत्तम बताया गया है। उन्होंने राजपाट छोड़ चौदह साल वनवास में बिताए, लेकिन फिर भी एक श्रेष्ठ राजा कहलाते हैं, क्योंकि उन्होंने सत्य, दया, करुणा, धर्म और मर्यादा के मार्ग पर चलते हुए राज किया। आज भी बड़े बुजुर्गों के बीच यदि संस्कृत और सदाचार की बात होती है तो भगवान राम का ही नाम लिया जाता है। भगवान राम अनेकों गुणों के धनी हैं। साथ ही साथ जब सच्चे मन से उन्हें कोई मदद के लिए पुकारता है तो भगवान श्री राम सदैव अपने भक्तों की मदद के लिए उपस्थित हो जाते हैं। ऐसे में जब भी सच्चे मन से पुकारा जाए तो भगवान राम अवश्य सुनते हैं। ऐसे में प्रिय दोस्तों, तब क्या हुआ जब अयोध्या नगरी के राम मंदिर में एक फटे भिखारी रातों रात मालामाल हो गया। जब से भगवान श्री राम जी पावन नगरी अयोध्या में आए हैं, तब से लेकर अब तक लाखों भक्तों के बड़े बड़े काम बन चुके हैं। ऐसे ही एक गरीब फटेहाल और दयनीय भिखारी जिसका नाम रामू था, वो दर दर भीख माँगता था और अपने बच्चों और अपने पत्नी का पेट पालता था। रोज सुबह वो भीख मांगने निकल जाता था और शाम को घर आता था, लेकिन दिन भर सबके सामने हाथ फैलाता कि कोई दो वक्त की रोटी दे दे, लेकिन राह में आने जाने वाले लोग उसे दुत्कार देते थे। कोई भी उसे पैसा नहीं देता था। थोड़े बहुत उदार दिल के लोग कुछ खाने पीने की चीज़ें दे देते थे। सबको लगता था कि यदि भिखारी को पैसे दे दिए तो कहीं वो जाकर दारू पी लेगा। सब लोगों को लगता था कि पैसे देने से ये सीधा ठेके पर जाएगा, इसीलिए आते जाते लोग भी इस भिखारी को खाने पीने की चीज़ें ही दे जाते थे। इस प्रकार रामू भिखारी के परिवार का पेट नहीं भरता था। एक दिन उसकी पत्नी इस हालत में तंग आकर इसका घर छोड़कर चली गई। ऐसे में वो रामू भिखारी बहुत दयनीय हो गया। पत्नी और बच्चों के जाने के बाद वो बिल्कुल ही अकेला पड़ गया। सुबह भीख मांगने जाता और शाम को जैसे ही अपने घास फूस की कुटिया में आता तो पत्नी और बच्चों को ना देखकर और भी दुखी हो जाता। उसके पास इस भुखमरी को मिटाने का कोई कारण नहीं था, क्योंकि कोई भी उसे काम देने के लिए राजी नहीं था। दरअसल उस रामू भिखारी का एक हाथ नहीं था, इसीलिए कोई भी काम पूरी तरह से नहीं कर पाता था और यही कारण था कि कोई भी उसे काम पर रखने के लिए तैयार भी नहीं था। ये दुनिया ही मतलबी है साहब, यहाँ हर कोई अपने फ़ायदे को देखता है, सबको अपने अपने मतलब की परवाह रहती है। खैर छोड़िए दुनियादारी की। एक दिन रामू बैठे बैठे बहुत दुखी हो रहा था, उसे अपनी किस्मत पर रोना आ रहा था। अचानक से उसने देखा कि सामने से गाड़ी आ रही है जिसमें भगवान श्री राम के भजन डीजे पर जोर जोर से बज रहे हैं और उस गाड़ी के पीछे बहुत सारे लोग नाचते आ रहे हैं और हाथों में भगवान श्री राम जी के बड़े बड़े ध्वज भी पकड़ रखे हैं। वो एक बहुत बड़ी शोभा यात्रा निकल रही थी भगवान श्री राम जी की उन लोगों को इतना खुश देखकर उस रामू भिखारी ने किसी राम भक्त से पूछा कि ये क्या हो रहा है, कहीं कथा का आयोजन है क्या? भिखारी को लगा कि शायद कहीं कोई कथा कीर्तन का पाठ होगा, चलो एक टाइम तो भर पेट खाना मिलेगा। लेकिन भगवान श्री राम सब समझते हैं। तो उस राम भक्त ने बताया कि नहीं, आज वो भव्य दिन है, आज वो 22 जनवरी का शुभ दिन है कि अयोध्या जैसी पवित्र भूमि पर भगवान श्री रामलला की प्राण प्रतिष्ठा है। बड़ा ही दिव्य दिन है आज का। इसी खुशी में ये समारोह, ये शोभा यात्रा सिर्फ भारत में ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में निकाली जा रही है और भगवान श्री राम जी के नारे लगाए जा रहे हैं। आज बड़ा ही खुशी का दिन है, चारों ओर खुशियां ही खुशियां हैं। ऐसा सुनकर वो रामू भिखारी पास ही एक चबूतरे पर जाकर बैठ गया और रोने लगा। वो चबूतरा वीर हनुमान जी के मंदिर का था, लेकिन इस बात से अनजान वो रामू भगवान श्री राम जी से प्रार्थना करने लगा, हे भगवान, मुझे नहीं पता आप वास्तव में है या नहीं, लेकिन सारी दुनिया आपकी शक्ति को प्रणाम करती है। मुझे कुछ भी नहीं पता और ना ही मैं कुछ जानता हूँ आपके बारे में, लेकिन जब इतने लोग खुशियाँ मना रहे हैं, जगह जगह आपके नाम के नारे जय श्री राम लगा रहे हैं, तो कुछ तो बात होगी। अगर सचमुच अयोध्या धाम में आज किसी दिव्य सच्ची शक्ति की स्थापना हो रही है, अगर सचमुच कोई श्री राम नाम की शक्ति इस संसार में है, तो हे प्रभु मेरा भी कल्याण कीजिए, मुझे भी दुखों से पार लगा दीजिए प्रभु। उस रामू भिखारी का उस हनुमान जी के मंदिर के चबूतरे पर बैठकर भगवान श्री राम जी के अस्तित्व पर सवाल उठाना था कि आ गए वीर हनुमान जी जोश में। ऐसा कैसे हो सकता है कि कोई भी उनके द्वार पर जाकर श्री राम जी को पुकारे और हनुमान जी ना आए उन भक्त के काम बनाने। जब ऐसा कहकर वो भिखारी वहां से उठकर जाने लगा तो अचानक से वापस उसी चबूतरे पर बैठ गया। उसे लगा कि शायद कमजोरी की वजह से उसे चक्कर आ गया, लेकिन नहीं, ये सब माया हनुमान जी की हो रही थी। कोई भी परेशान मन से वीर बजरंग बली के मंदिर से खाली हाथ और निराश होकर वापस लौट जाए, ऐसा कौन सी किताब में लिखा हुआ है? कुछ इस प्रकार की उस गरीब रामू के दिल से आवाज़ उठी कि जहाँ पर पूरा संसार आज प्रभु श्री राम जी के यश का गान कर रहा है, आखिर वो कौन है और उनकी शक्ति का रहस्य क्या है? क्यों ना मैं भी अयोध्या जाऊं और देखूं क्या हो रहा है, ऐसी कौन सी शक्ति विराजमान हुई है। और वैसे भी घर बार तो नहीं है, पड़ा रहूंगा मैं कहीं यहाँ पर अयोध्या मंदिर के आसपास, कम से कम आने जाने वाले लोग मुझे खाने के लिए कुछ प्रसाद वगैरह ही दे जाएंगे। ऐसा सोचकर वो भिखारी अयोध्या नगर की ओर चल पड़ा और 24 जनवरी के आसपास वो अयोध्या पहुंच गया था। किसी से राम जी के मंदिर के बारे में पूछते पूछते भटकते भटकते पहुंच गया भगवान राम जी के द्वारे। तो पता नहीं क्यों उसे ऐसा एक अलग सा सुकून मिला, उसे पॉजिटिव वाइब जैसा कुछ एहसास हुआ और वो समझ नहीं पा रहा था कि ये क्या हो रहा है। अब ऐसे में आखिरकार समझे भी तो कैसे, भगवान की लीला को इतनी आसानी से समझ पाना कोई छोटा सा खेल है क्या? वो जाकर बैठ गया रामलला के मंदिर की सीढ़ियों के दूसरी ओर, ताकि आते जाते यात्री उन्हें कुछ प्रसाद वगैरह दे सके। लेकिन ये क्या, यात्री तो अपने साथ कोई प्रसाद वगैरह नहीं ला रहे थे।
राम लला के लिए। ऐसा उसने पहली बार देखा था कि बाकी मंदिरों पर लोग प्रसाद लेकर आते हैं, लेकिन अयोध्या के इस मंदिर पर लोग खाली हाथ आते हैं और प्रसाद मंदिर से लेकर यानी कि भरे हाथ जाते हैं। ऐसा कौन सा करिश्मा है? ये वो इस अधेड़ बुन में फंसा रहा कि उसे किसी भी सवाल का जवाब नहीं मिल रहा था। वो सोचने लगा कि इस जगह में ऐसा कुछ तो है जो मैं नहीं देख पा रहा हूँ। पता नहीं क्यों मुझे आज तक ऐसी जगह कहीं नहीं मिली जहाँ इतना सुकून और शांति का एहसास हो। आज उसे भूख भी नहीं सता रही थी। ऐसा करते करते वो मंदिर के सामने खुली जगह पर ही सो गया। लेकिन ये क्या, कब सुबह हो गई उसे पता भी नहीं चला। सूरज सर पर चढ़ गया था और सफाई करने वालों ने उसे उठाया, तब जाकर उसकी आंखें खुली थी। पहली बार जीवन में वो इतनी गहरी नींद और शांति से सोया था। वो गरीब भिखारी सोचने लगा कि ऐसा क्या है कि मैं अपने आप को इतना हल्का हल्का महसूस कर रहा हूँ और मानो ऐसा लगता है कि जैसे मेरा भूख प्यास से दूर दूर तक कोई वास्ता ही नहीं है। आखिर में ये सब कुछ मेरे साथ क्या हो रहा है? बेचारे को कुछ समझ में नहीं आ रहा था। उसने सोचा कि ये प्रभु की कैसी लीला है। पहले तो वो कुछ समझता नहीं था, फिर उसके दिल में एक बात आई, जब बाहर ऐसा गजब का नज़ारा है तो मंदिर के अंदर का नज़ारा कैसा होगा। उसे क्या पता था कि रामलला उसका बेड़ा पार करने वाले हैं और उसे अपने पास बुला रहे हैं। रामलला उसकी डोर को खींच रहे थे। देखिए कैसे कृपा करते हैं अपने रामलला। बस अपने अहम को त्याग करके एक बार इनको याद करने की ज़रूरत है। ये तो ऐसे दानी देव हैं कि अपने आप अपने भक्तों के पास पहुंच जाते हैं, अपने भक्तों का बेड़ा पार करने। चलिए जानते हैं आगे क्या हुआ। उसके बाद रामू भिखारी जैसे तैसे करके मंदिर में चला गया और अंदर जाकर क्या देखता है कि एक बड़ी ही प्यारी और आलीशान प्रतिमा बनी हुई है भगवान श्री राम जी की, और उस प्रतिमा को देखकर ऐसा लगता है मानो इसे देखता ही जाऊं। बड़ा ही मनोहर सीन था जैसा उसने आज तक कभी नहीं देखा था। भगवान श्री राम जी के दर्शन करके रामू निहाल हो गया था, मानो उसके सारे दुख प्रभु की कृपा से छुमंतर हो गए थे। उसके बाद जैसे ही वो रामलला के दर्शन गर्भगृह से बाहर निकलने लगा, उसे मंदिर की ओर से प्रसाद मिला, जिसे लेकर वहां से बाहर आया। उस प्रसाद को बड़े ही चाव से खाने लगा। जैसे ही उसने प्रसाद को खाया तो उसे वो बहुत ही स्वादिष्ट लगा। थोड़े से प्रसाद को खाने से ही उसकी आत्मा तृप्त हो गई थी, उसकी भूख खत्म हो गई और उसने बाकी प्रसाद बचाकर अपने पास रख लिया था कि सुबह का गुजारा हो जाएगा। वो उस प्रसाद को लेकर अपने साथ चल पड़ा। कोई सोने की जगह ढूंढने के लिए पास ही एक पीपल का पेड़ था जहां एक चबूतरा बना हुआ था। रामू वहां जाकर बचा हुआ प्रसाद अपने सिरहाने रखकर सो गया। जैसे ही वो गहरी नींद में गया, उसे एक सपना आया। सपने में वही रामलला की प्रतिमा उसे दिखाई दी जिसका उसने दिन के समय में मंदिर में दर्शन किया था। वो प्रतिमा रामू के सपने में आकर ऐसे हंस रही थी जैसे ना जाने कितने ही सालों से उन दोनों का रिश्ता रहा हो और आपस में एक दूसरे को जानते हो। पर उसे क्या पता रामलला जब किसी का उद्धार करते हैं तो क्या क्या बहाने बनाकर करते हैं।
उसने आगे सपने में देखा कि रामलला उसको एक फूल भेंट कर रहे हैं और उसने उस फूल को लेकर अपने पास रख लिया। हाथ जोड़कर प्रभु को प्रणाम किया और अपने दुखों को सुनाया। उसकी बात रामलला के साथ पूरी होती है कि अचानक से उसे किसी ने उठा दिया और उसकी बात बीच में रह गई थी। वो अपने सपने को याद करने लगा और सोचने लगा कि काश कोई ऐसा होता जिसके साथ मैं अपने दुखों को बांट लेता, अपने दुख किसी को सुना पाता। ऐसा सोचकर जैसे ही वो सिरहाने पड़ी अपनी फटी चादर उठाकर चलने लगा तो वो एक गुलाब का फूल उसकी चादर से निकलकर नीचे गिर पड़ा। उसने उस फूल को उठाकर देखा तो उसे याद आया कि अरे, ये तो वही फूल है जो रामलला ने मुझे सपने में दिया था, पर यहाँ कैसे? बेचारा रामू फिर कुछ नहीं समझ पाया। वो भागा भागा पुजारी जी के पास गया जो उसे बाहर सरयू नदी के किनारे सूर्यदेव को जल अर्पण करते हुए मिल गए। उसने पुजारी जी को प्रणाम किया और सारी बातें बताई। पुजारी जी समझ गए कि आज फिर रामलला ने अपने इस भक्त का बेड़ा पार कर दिया है। अब आगे का रास्ता दिखाने का काम मंदिर के पुजारी जी का था। पुजारी जी ने कहा कि आप रामलला के मंदिर में जाइए और उनको एक गुलाब अर्पण कर दीजिए, शायद रामलला का ये आपको एक संकेत हो, वो आपसे मात्र एक छोटी सी भेंट चाहते हो। रामू ने कहा, पर पुजारी जी मेरे पास इतने पैसे नहीं कि मैं रामलला के लिए गुलाब खरीद सकूँ। तो पुजारी जी ने उसे पचास रुपए दिए और कहा, इसे ले लो और प्रभु के लिए भेंट ले आओ। रामू भागा भागा बाजार की तरफ गया और कुछ फूल खरीद लाया। बाकी तीस रुपए फिर भी उसके पास बच गए थे। मंदिर में जाकर उसने प्रभु को फूल अर्पित कर दिया। जैसे ही वो गुलाब अर्पित कर रहा था, उसकी आत्मा से एक आवाज़ आई, क्यों ना फूल बेचने का काम शुरू करूँ, ताकि कम से कम भक्त इस फूल को रामलला को अर्पित करके अपने दिल की बातें तो कह सकेंगे। इस सोच के साथ रामू आने जाने वाले लोगों से भीख मांगना शुरू कर देता है और किस्मत की बात देखिए, उस दिन उसे भीख में दो सौ रुपये मिले। उन रुपयों से बाजार जाकर उसने बहुत सारे फूल खरीदे और मंदिर में भक्तों की लाइन के पास जाकर बेचने लगा। अरे ये क्या, देखते ही देखते उसके बाहर सारे फूल बिकने शुरू हो गए थे। कुछ देर बाद उसके सारे फूल बिक गए थे। रामू बहुत खुश था क्योंकि उसने पाँच सौ रुपये कमाए थे। उसके बाद वो भागा फिर से बाजार गया और बहुत सारे फूल ले आया। ऐसा वो रोज करता, रोज मंदिर में आने जाने वाले भक्तों को फूल बेचता। उसका ये काम अच्छे से चल निकला। ऐसा करते करते थोड़े समय में ही वो अच्छी कमाई करने लगा। उसका ये काम दिन रात चौगुनी तरक्की करने लगा। थोड़े ही समय बाद उसने वहीं एक दुकान, घर सब कुछ खरीद लिया। आज उसके पास अच्छी रकम है। जैसे ही उसकी गरीबी रामलला ने दूर की, वैसे ही उसकी पत्नी को भी वो मना के घर वापस ले आया। उस रामू पर रामलला की ऐसी कृपा हुई कि उसके बाद उसके ऐसे दिन फिरे कि वो कभी सोच भी नहीं सकता था। अब वो रामलला का ऐसा भक्त है कि जब तक रामलला को भोग नहीं लगा देता तब तक वो खुद कुछ नहीं खाता, क्योंकि उसे पता है कि ये रोटी उसे रामलला की कृपा से ही मिली है।
कहते हैं ना कि रामलला से अगर कोई काम करवाना हो तो पहले हनुमान जी के चौखट जाना पड़ेगा, उसके बाद किसी की क्या मजाल की काम ना बने। रामू को नहीं पता था कि वो कहाँ बैठकर रामलला से फरियाद कर रहा है, लेकिन हनुमान जी ने उसकी बात सुनी और रामलला के द्वार अयोध्या धाम भेज दिया प्रभु की शरण में। दिल को साफ रखिए और प्रभु का नाम जपें, दूसरों का भला कीजिए, बेईमानी को दूर रखिए। जैसे आप सबका भला करेंगे वैसे ही भगवान आपका भला करेंगे। सो प्रिय दर्शकों, आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी, ज्ञानवर्धक लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि नए वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहे। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।